डांस रेयल्टी शो डांस प्लस को लेकर काफी ज़्यादे वेस्ट चल रही है शक्ति और अपनी बिजी सेडूल में से टाइम निकाल कर आए वहाँ पर रागव जयाल और वरुन्धवन शक्ति ने अपने इंश्क्राम से दोनों को थैंक्स भी बोला बहुत सारी बात है हुई काफी सारे इंट्र्यूज होए तो चले बात करते हैं उनी इंट्र्यूज के कुछ की पॉइंट से जिन से हमें पता चला है कि भई हाँ इस साल के एंड में अगली साल की बिगनिंग में हाथ पीले होने वाले हैं शक्ति मोहन के देखे अभी टीवी से रागव और शक्ति की जोड़ी गायब है ये दोनों अलग-अलग प्रोजेक्ट्स कर रहे हैं रागव जहां मूवीज में बिजी हैं शक्ति अपने गानों को लेकर काफी जादा वैस्त चल रही है अभी रिस लेकर जहां पर रागव जाल मौझुद थे सल्मान यूसुब मौझुद थे वरुंद अबद मौझुद थे तीनों मोहन भेने यानि की निती मुक्ति शक्ति ऐसे मैं पूचा गया कि आप शादी कब करने वाली हैं जिसमें बहुत ही फनी अंदाज में कहा कि रागव अभी फनी सबसे प्यारी जोडी है इस साल के एंड तक आकर भाई वो दोनों शादी कर लें देगे रागव और शक्ति के रिस्तों के लेकर पहले भी काफी जादा कॉंटरवर्सी हो चुकी थी जब रागव नए ने टीवी इंडूस्री में आये थे तो उस वक्त वो कई महीनों तक रिलेशन में थे मुक्ति के साथ जो की शक्ति की बहन है और उसके बाद में रागव और सक्ति की बीच में काफी जादा बाते बंद हो गई थी इन दोनों की जब से ब्रेक अप हुआ ये तीनों बहने ही रागव से काफी दूर चली गे थी उसी वक्त आया डांस रियाल या फिर ये रागव जीलुकी दोनों already शाधी सुदा ये लेकिन बैज जब शक्ति इनोनों के साद्ध डांस करती है तो लगता है कि यार यह दोनों ही शक्ती मौहन के लिए बने हैं आप बताइगी आप के हिसाब के सबसे प्यारा पेर शक्ति मौहन का किसके साथ बंता है बागी जैसे को अंदर की खबर आती सबसे पहले आपको बताई जाएगी यहां तक आने के आपको बहुत बहुत शुक्रे मिलता हूं कल तब तक आप सभी को अलविदा